कोविड की पेंडेमिक सिचुएशन, लॉकडाउन की खबरों के बीच दोस्तों एक बहुत बड़ी खुशखबर निकल कर आ रही है। D triple S B, T G T, P R T, L D C और पटवारी की जो 2021 की वैकेंसी है उसका विज्ञापन आउट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स है वो अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रोसेसिंग, आपकी क्या एज लिमिट है, क्या एज में छूट मिलने वाली है, दसवीं से लेकर दोस्तों डिग्री डिप्लोमा जो भी है, बी एस टी सी या बी एड है, उन सबके लिए यहाँ पर वैकेंसी है। टोटल अलग अलग पोस्टों की सारी जानकारी आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट देने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, Education job helpline की एक और हेल्पफुल और लेटेस्ट इंफॉर्मेशन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं आशा करता हूं आप सभी कोविड की सिचुएशन में बहुत अच्छे स्वस्थ होंगे और आप अच्छे अपने घर पर रह रहे होंगे और जो लॉकडाउन के नियमों का पालन कर रहे होंगे। यहाँ पर तो बात करते हैं सबसे पहले टीजीटी समेत सात हज़ार दो सौ पचास पदों पर वैकेंसी है दोस्तों। इसमें मोस्टली छः हज़ार नौ सौ पद शिक्षकों के हैं और तीन सौ पचास पद जो एलडीसी हैं, पटवारी हैं, हेड क्लर्क हैं, तो काउंसलर हैं, उन वैकेंसीज पर टोटली आपको साढ़े तीन सौ पद वो मिल जाते हैं। तो टोटली सात हज़ार दो सौ पचास पदों पर वैकेंसी है और इस वैकेंसी का पूरा पोस्टमार्टम हम इसके जो विज्ञापन है उसमें जाकर कंप्लीटली वन बाय वन जितने भी क्रिटिकल इश्यूज हैं उन सबको मैं क्लियर करता हूं। हालांकि इसका जो विज्ञापन है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर मैं अपलोड कर दूंगा, तो वहां से आपको पूरा कंप्लीट वॉच कर सकते हो। लेकिन मोस्टली इंपॉर्टेंट बात है सारी मैं इसमें आपको क्लियर कर देने वाला हूं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर विज्ञापन बारह पाँच दो हज़ार इक्कीस को इसमें आउट हो चुका है। D S S B dot Delhi dot G O V dot in पर आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। ऑल इंडिया के कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कितनी कितनी पोस्ट पर वैकेंसी है उसकी हम सारी बातें कर लेते हैं। सबसे पहले इस वैकेंसी के लिए दोस्तों जो है आपके आवेदन फॉर्म 25 मई से स्टार्ट हो जाएंगे। 24 जून इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। 24 जून 12 बजे से पहले आपको इसमें फॉर्म अप्लाई कर देना है। तो स्वाभाविक अच्छे अच्छी वैकेंसी है जिसमें आप कंप्लीट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा वैकेंसी इसमें आपको देखने को मिल रही है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो टीजीटी की जितनी भी वैकेंसीज हैं वो सच्चा है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं हिंदी फीमेल फेल, यहाँ पर अलग अलग सब्जेक्ट में टोटली यहाँ पर ये नौ नंबर कॉलम तक पूरे टीजीटी की पोस्ट हैं। जो शादी डी डी ओ से जो है स्कूल से उसमें आपको पोस्टेड किया जाएगा और आप दिल्ली प्रॉपर में आप जॉब कर पाएंगे। तो जो दिल्ली में इंटरेस्टेड हैं उन कैंडिडेट्स के लिए बहुत अच्छी वैकेंसी है और यहाँ पर बहुत अच्छा पे आउट है। यहाँ पर आप सारी ग्रेड पे देख पा रहे होंगे छियालीस सौ ग्रेड पे की टोटल वैकेंसीज हैं। उसके बाद यहाँ पर टीजीटी की वैकेंसी हो गई छः, सिक्स टू टेन, टेन तक वालों के लिए और उसके बाद पीआरटी की वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। पीआरटी की वैकेंसी यहाँ पर दोस्तों दो टाइप की है, जिसमें आपको जो स्कूल का एडमिनिस्ट्रेशन होता है उसके अकॉर्डिंग, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं पीआरटी की वैकेंसी, उसमें एक तो डीओ डी की वैकेंसी है और उसके बाद एक न्यू म्यूनसिपल काउंसिलिंग जो उसकी वैकेंसी है। हालांकि दोनों Government jobs हैं, उसमें कहीं कोई डिफरेंट नहीं है, केवल जो उनके जो स्कूलों का संचालन करता है उसकी जो मतलब एडमिनिस्ट्रेशन है वो थोड़ा अलग होता है। डीओई और म्युनिसिपल काउंसिलिंग जो केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नॉर्मल सा डिफरेंट होता है। यहाँ पर और आपको एलडीसी की वैकेंसी मिल जाएगी, हेड क्लर्क की, पटवारी की सारी वैकेंसीज का हम चलो वन बाय वन जितने भी इश्यूज हैं उन सबको क्लियर करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा और उसके बाद टीजीटी की अगर हम बात करें, टीजीटी अलग अलग सब्जेक्ट में, सारे सब्जेक्ट में अलग अलग आपका मैं समय वेस्ट नहीं करूंगा, आप अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बाकी टीजीटी की पोस्टों के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो आपकी दोस्तों ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए यूनिवर्सिटी से, रिकॉग्नाइज मान्यता से, और उसके बाद आपकी बीएड कंप्लीट होनी चाहिए। बीएड के साथ दोस्तों आपकी कंप्लीट उसमें सीटेट आपकी क्लियर होनी चाहिए। तो उस सब्जेक्ट में आपका बीए में जो जिस सब्जेक्ट में आप अप्लाई कर रहे हैं वो बीए में आपका दो साल वो सब्जेक्ट कम से कम रहना चाहिए और उसके बाद आप बीएड कंप्लीट है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपका सीटेट भी क्लियर होना चाहिए। तो दोस्तों ये तो जो बात होगी टीजीटी के लिए होगी सारी, यहाँ पर टीजीटी के लिए अलग अलग जो वैकेंसीज हैं उन सब के लिए डिटेल्स यहाँ पर दे रखी है, आप देख पा रहे होंगे जो कंप्लीटली सारी <clears throat> इन चीज़ों को आप देख लीजिएगा, कंप्लीट बात क्लियर हो जाएगी। एक दोस्तों टीजीटी की जो पोस्ट के लिए जो एज लिमिट की अगर हम बात करें, यहाँ पर आपको जो है थर्टी टू ईयर अगर आप किसी कोटे में नहीं आते हो तो आप जनरल में भी हैं तो आप थर्टी टू ईयर्स तक आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद अलग अलग आपको एज लिमिट देखने को मिल जाएगी S C S T O B C candidates को। यहाँ पर तो ये आप सारी चीज़ें देख सकते हो। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है, आपका 1993 से पहले अगर आप दिल्ली में रेजिडेंटल का आपका कोई प्रूफ है तो ही आप इसमें ओबीसी अप्लाई कर पाएंगे, वरना आपको जनरल में ही अप्लाई करना होगा। हालांकि ये बात अलग है कि आपको टीजीटी में इस बार बहुत जो ओबीसी की वैकेंसीज हैं वो बहुत संख्या के अकॉर्डिंग अगर आप देखते हैं तो बहुत कम देखने को मिल रही है, इसलिए आप ज़्यादा इसमें चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत अच्छी वैकेंसी आप इसमें अप्लाई कीजिए और अपना सौ परसेंट दीजिए, आपको सौ परसेंट इसमें सक्सेस रेट आसानी से मिल सकती है। यहाँ पर ये सोशल साइंस के आप ये देख पा रहे हैं, सारी एज लिमिट सारी चीज़ें हैं, तो इसको आप कंप्लीट देख लीजिएगा। सबसे पहले अगर हम इसके बाद हम जो टीजीटी के बाद बात करते हैं असिस्टेंट टीचर नर्सरी, तो दोस्तों यहाँ पर जो नर्सरी टीचर की जो वैकेंसी है वो डीओई की जो स्कूल्स हैं उसमें आपको पोस्टिंग दी जाएगी। सेवेंटी फोर वैकेंसीज हैं, सारी दिल्ली में पोस्टेड मिलेंगी आपको, दिल्ली से बाहर कहीं पोस्टिंग नहीं दी जाएगी। सीनियर सेकेंडरी आपका कंप्लीट होना चाहिए, उसके साथ आपका सर्टिफिकेट या डिप्लोमा कोर्स जो नर्सरी टीचर एजुकेशन का होता है वो आपका कंप्लीट है तो आप असिस्टेंट टीचर नर्सरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तीस ईयर है, उसके बाद आपको छूट देखने को मिल जाएगी। अगली वैकेंसी की बात करते हैं जो एलडीसी की वैकेंसी है। एलडीसी में आपका यहाँ पर टेंथ पास होना चाहिए, कंप्लीट सेकेंडरी एग्जाम आपका जो कंप्लीट है सेकेंडरी स्कूल कंप्लीट होना चाहिए। उसके बाद पैंतीस वर्ड पर मिनट की यहाँ पर ये पैंतीस वर्ड इंग्लिश में और तीस वर्ड आपका हिंदी में आपका कंप्यूटर का टाइपिंग होना चाहिए। एलडीसी की पोस्ट पर टाइपिंग टेस्ट होना स्वाभाविक सी बात है। उन्नीस सौ ग्रेड पे की ये वैकेंसी है। एज लिमिट एलडीसी की बात करें तो अट्ठारह से सत्ताईस ईयर का एज है। उसके बाद आपको S C S T O B C candidates के लिए अलग अलग टाइप की छूट देखने को मिल जाएगी। उसी बाद काउंसलर की वैकेंसीज हैं जो आपको महिला एवं बाल विकास विभाग है उसमें आपको पोस्टेड किया जाएगा, तो वहां पर आपको बैचलर डिग्री मांगी गई है। उसके बाद और जो वैकेंसीज उसकी बात करें, फिर बात आती है bench vacancy assistant teacher primary वाली, जिसको आप पीआरटी बोल सकते हो। यहाँ पर पीआरटी की दो टाइप की वैकेंसी है, डीओई वाली और म्युनिसिपल वाली। दोनों का सेम एलिजिबिलिटी आपकी सीनियर सेकेंडरी होनी चाहिए। उसके बाद आपका डिप्लोमा कंप्लीट होना चाहिए, वो चाहे जेबीटी बोल दीजिए या फिर बीएसटीसी बोल लीजिए या फिर बीएलएड बोल दीजिए, अलग अलग राज्य में अलग अलग नाम से जाना जाता है। तो वो डिप्लोमा प्लस आपका ट्वेल्थ में आपके फिफ्टी परसेंट से आपकी ट्वेल्थ कंप्लीट होनी चाहिए और दो साल का कोई भी डिप्लोमा होना चाहिए, प्लस आपका सीटेट होना चाहिए, तो आप पीआरटी में अप्लाई कर पाएंगे। सबसे बड़ी बात यह है जो अभी बीएसटीसी बीएड का विवाद चल रहा है, तो यहाँ पर जो है प्राइमरी टीचर में जो DSSB की वैकेंसी है यहाँ पर बीएड को अलाउ नहीं किया गया है। ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इसमें खबर है, तो प्राइमरी से बीएड को आउट किया गया है इस वैकेंसी में स्पेशली। हेड क्लर्क के लिए आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी वही वापस म्युनिसिपल वाली सेम आपकी एलिजिबिलिटी, कोई फर्क नहीं है। दूसरी बात दोस्तों, आप यहाँ पर पटवारी की भी वैकेंसी कुछ देखने को मिलती है। अर्बन जो शहरी विभाग होता है, वहाँ पर आपको पोस्टिंग दी जाएगी। तो इसके लिए भी आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए, इक्कीस से सत्ताईस ईयर की इसमें एज मांगी गई है। एग्जाम दोस्तों आपको कंप्लीटली जो है ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी होगी शेड्यूलिंग टाइम टू टाइम इसका नोटिफिकेशन आके कंप्लीट क्लेरिफिकेशन इसमें देखने को मिल जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको पेपर देखने को मिलेगा। पेपर के अगर हम सेक्शन ए की बात करें जो सभी में लागू होगा कंप्लीटली, तो यहाँ पर जो सेक्शन ए में दोस्तों टोटली आपके पांच पार्ट होंगे, जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग, इसके बाद नंबरिंग एबिलिटी, हिंदी लैंग्वेज और इंग्लिश लैंग्वेज। ये टोटली पांच पार्ट हैं, सारे कंपलसरी होंगे। ये पूरा सिलेबस आप देख पा रहे हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या फिर नोटिफिकेशन में भी कंप्लीट देख लीजिएगा तो आपको सारी बातें पता चल जाएगी। आपको यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, एक बटा चार इसमें आपकी कट ऑफ आपको इसमें कट ऑफ देखने को मिलेगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारी चीज़ों की मैंने आपको अलग अलग बता ही दी। उसके बाद यहाँ पर आप जो एज रिलैक्सेशन है मैंने आपको सारा बता ही दिया था कि जितने भी एज है उसमें अगर आपको इस कैटेगरी में आते हो तो आपको अलग अलग प्रकार की छूट देखने को मिल जाएगी। तो इस पैरा को आप देख लीजिएगा अगर आप एज रिलैक्सेशन की कहीं कोई नौबत आ रही है तो। यहाँ पर जो सारी मैंने मोस्टली इंपॉर्टेंट बातें सारी मैंने आपको बता ही दी। उसके बाद इस नोटिफिकेशन को दोस्तों मैं आपको कंप्लीटली जो अपना टेलीग्राम चैनल है education job helpline, जहाँ पर मैं हर छोटी मोटी खबर अपडेट देता हूँ, वहाँ पर मैं अपलोड कर दूंगा। तो इस नोटिफिकेशन को आप पूरा प्रॉपरली वॉच कीजिएगा, उसके बाद आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लगभग मैंने जो सारी बातें हैं मैंने मेंशन करके कंप्लीटली क्लियर कर दी है। तो दोस्तों ये DSSSB की वैकेंसीज थी जिसका मैंने पूरा आपके सामने पोस्टमार्टम किया। इसमें कहीं कोई इंटरव्यू लागू नहीं है और बहुत अच्छी लगभग बारह प्रकार की इसमें अलग अलग पोस्टें हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिएगा, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलेंगे और किसी नई और हेल्पफुल अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।